जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का DR.OM CHO YouTube channel में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है, आभार है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़ जाएं और आपकी जो भी राय हो वो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। जो भी राय होने के साथ साथ जो नई जानकारी आपके पास हो वो भी कमेंट्स में आप लिख सकते हैं इस विषय पर। दोस्तों, कई बार हम हमारी ज़िंदगी में कुछ लोगों से परेशान हो जाते हैं, कुछ बड़ी परेशानियों का जो बेसिक वजह होती है वो कुछ यही होती है। तो उसी वीडियो में हम बात करेंगे आपकी राशि के लिए कि चार व्यक्तियों को घर ना बुलाएं, कभी भी भूल कर इन चार व्यक्तियों को घर ना बुलाना चाहिए। और इन व्यक्तियों से दूरी अगर आप बना के रखेंगे तो जीवन में कई सारी आपकी जो परेशानियां उनका हल आपको मिलता दिखाई देगा। पहली और मुख्य बात कहने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। दोस्तों, पहले और मुख्य बात है उन लोगों को आप कभी घर ना बुलाएं जो दोहरे चरित्र वाले हैं। दोहरे चरित्र से मतलब आप समझे हैं कि वो आपके मुंह पर कुछ और बात कहेंगे और पीठ के पीछे और कोई बात कहेंगे। और आप इसमें ये प्रश्न उठा रहे होंगे कि हमें कैसे पता लगेगा कि व्यक्ति सामने वाला दोहरे चरित्र वाला है। तो उसका सीधा सा और एक सटीक फार्मूला ये होता है कि किसी भी व्यक्ति द्वारा हमारे मुंह पर बहुत अच्छा बोले जाना और जो हमारे जो करीबी होते हैं जो करीबी होते हैं वो उनके साथ भी यही गलती करता है कि उनके सामने अन्य किसी की बुराई करना। तो यदि वो व्यक्ति आपके सामने किसी आपके प्रिय व्यक्ति की, जिसके बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं, उसकी बुराई यदि वो करता है या उसके बारे में कोई भी टिप्पणी करता है तो आप समझ जाइएगा कि ये आपकी भी टिप्पणी, आपकी भी बुराई उनके सामने जरूर करता होगा। क्योंकि ये लोग विवाद की स्थिति पैदा कर देते हैं, ये लोग विवाद को जन्म दे देते हैं और दो अच्छे आपके रिश्ते हैं उनमें खटास पड़ जाती है। और एक बहुत बहुत सिंपल सी सोच है ये और एक बहुत ही साधारण सी वजह है जो बहुत बड़ी घटनाओं को अंजाम अभी तक दे चुके हैं। दूसरी दूसरा, उन लोगों को कभी घर ना बुलाएं चरित्र से जो ठीक नहीं हो, जिनका देखने का आप बिल्कुल, ये भी एक प्रैक्टिकल चीज़ है, कोई पुरुष या कोई महिला किसी व्यक्ति विशेष को या किसी को भी एक अलग निगाह से अलग तरीके से देखना, वो हम ऑब्जर्व कर लेते हैं। खासकर महिला इसमें बहुत ज़्यादा तेज है, क्योंकि महिलाओं को पता है कि कौन कौन किस निगाह से देख रहा है, किस निगाह से हमें देख रहा है, वो बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर लेती है। तो आप इन चीज़ों की ओर भी ध्यान दें और इन लोगों को कभी ना बुलाएं। तीसरी बात कहना चाहता हूँ, लालची लोगों को, जो लोग केवल हमेशा आपसे लेने की उम्मीद करते हैं, देने की नहीं करते हैं। लेने की उम्मीद, बस लेना है, लेना है, लेना है, चाहे वो कोई भी हो। ये लोग अपनी लालच के आड़ में कभी ना कभी कोई बड़ी घटना को या कभी ना कभी कोई पारिवारिक विडंबना को जन्म दे ही देते हैं और परेशानी क्रिएट कर देते हैं। चौथे वो लोग हैं दोस्तों जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते, जो अपने माँ बाप की इज्जत करने के साथ साथ अपने माँ बाप को प्रति पूर्ण वफादार नहीं है, क्योंकि जो माँ बाप के प्रति वफादार नहीं वो किसी के प्रति वफादार नहीं रहेगा।
तो ये चार वो लोग हैं जिन्हें घर कभी नहीं बुलाना चाहिए और इनसे कोई रिश्ता नाता भी रखना नहीं चाहिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करें। जय श्री महाकाल।